वाइन गो गुड़ मारिंग ये इस्ट्रेट्वेंट्स वेलकम बैक आज की क्लास में हम लोग कुछ टांब्स के वारे में जानीगे बिसिकली परपस है मेडिक प्रॉपर्टिज आफ मैड्रियल को डिसाइब करने का हमारे पास बहुत सारे मैड्रियल हैं उनकी मेडिक लोगों को यहां पर डिसकस करनी है कुछ नहीं टर्म्स क्या है कैसे हैं बहुत सारी चीज़ा तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं लेकिन अब उनको फ्रेम किया है अगर कभी डिवाइन आ जाए आप लोगों को या कभी लगता है कि कोई कंफीजन हो रहा है तो आप यहां टर्मिलोजी के में जरुद होगी वह टर्मिलोजी आज हम लोग पढ़ाएंगे छोटी सी क्लास होगी आप लोग एंजोई करेंगे सबसे पहला कॉंसर्ट आता है मेंगेडाइजिंग फील्ड फील्ड जो है वह अगीन क्या है एक ट्री डाइमेशनल क्वांटिडी है एक अब ये इसन इस्पेस है जिसके अंदर हमको ये इसन इसल परять के लिए हम कुछ एप्पर्पस के लिए तो क्या करते हैं कोई सब्स फ्रक्राइज उठा लेटें ये सब्स्थ्ठानस अई में और सब्सक्राइज बुद क्या है कोई गैस हो सकती है हाइट हो जाने थो उसको लोग कहते किया सप्रीमाइब किया हम लोग ब्लेस कर दो उसके उपर होने वाले चेंज़ को समझने के लिए पढ़ने के लिए तो उस फिल्ड को मैं नाम देता हूं तो हम लोगों यहाँ पर लिखी हुई है वैंने मेंगनेटिक मैटिक प्लेज़ इस इंडिश इन एक डियुक्यूम् जो किस पसकता है यहांन किया कर सकता है तो हम लोग बाद करना चाहेंगे ऍसके रिप्रेडेंटेशन की इस ईडवलक कर सकते हैं माल दीजे मेरे पास कोई करेंट केरिंग लूप है उसमें से आई फ्लो कर रही है नंबर आफ ट्रांस उसके अंदर एंड है अब मैंने वैक्यूम कंसीनर किया है इसलिए मूनोट से मल्टिप्लाइ किया इस तरह से जो मैंनिटाइजिंग फील्ड है उसकी जो स्ट्रेंथ अब लोग आगे पढ़ने वाले हैं इस अनबर आफ टांस मानली हमें नभर आफ टांस कोई कंसी रखिया तो मैंने लिए फ्लोग वाली करेंट आई है तो इस कोई के अंदर जो फील्ड होगा उस फील्ड को मैंने आपने नाम दिया है मैं यह अपसों मैंग्रेटिक स्ट्रेंथ ही है हम लोग अगर इसको डिफाइंड करना चाहते हैं तो दोनों तिमर्द दरीके से दे सकते हैं जैसे उपर भी अपने दिरख्था है वी नॉट किसके लिए वैक्यूम के लिए एकोई तो यहां से भी इंडक्शन को हम लोग वी के दमस में शो कर सकते हैं यह न कि बात करते हैं तो दिफाइंड यह है बच्चों देखें कि जरा हम लोग दो तरीके से अज़ाओ रखती है जिसमें जो नीचे वाली डिफाइंड में ज्यादा अच्छी है उसमें यूट भी हम लोग ने देख्थी है तो यह क्या है संग औस एक्स्टरनल मेंगनेटाइक मैने लेकिर टी प्रोदू मेंगनेटtown व्यान अब किसी इसमने में ने उन्डेम हो गया है उन दोरों को लेकर के मैंने संग कर दिया जोड दिया तो उसको में टैक्क सं कि क्या रहा हूं इसको मैंने धुस्य ना यहां यह है में आदेवाइन, इसवी तोटल फिल लाइन लोगों ने इसको एक्सपरेंग करने कोशिच दिये मेस फिल लाइन ऑफ फोर्स्ट क्रॉस्टि पर यूरिट एडिया विडिया अंधिया इस वास होने वाली मेडिक feel lines की count को मैंने यहां पर कहा है तो माल लिए यह मैंने surface area ले लिया إिस surface area के perpendicular path होने वالी जो magnetic field lines हैं इनकी count को इनकी number को मैंने यहां पर कहा है क्या magnetic induction तब दिखिए कहने के लिए number of count है जैसे हम लोगोंने God serum electrostatics में पढ़ा आथा वहां भी ऐसे ही कुछ number यहां पर टोटल नमपर फील लाइन्स तो जिरो ही होगा क्योंकि जितनी बाहा निकल रही है उतनी ही यह कहिने पर बढ़ चुके हैं लेकिं थोड़ी दर के लिए हम लोगों ने एंटर करने वाली मेंगेनिक फील लाइन्स को कसि नहीं करना है सिर्फ हम यूनिट सर्फेस एयरा से यह एरिया भी कितना है one meter स्कॉाइर ना है यूनिट सर्फेस एयरा से निकलने वाली मैग्रेटिक फी लिए इसकि जो काउंट है मे추िशन को मैग्रेटिक इंडक्शन के नाम से चान रहे है तो यूनिट बाथ क्लियर है यहां पर मीटर स्कॉर यह मैं इसको टेसला कह सकता हूँ यह मैं इसको जूल पर एंपियर पर मीटर स्कॉर कह सकता हूं अब तीसरा पर यहां पर आता है आउडेजिग रियुट करते हैं जिसमें इसकी स्कॉर्ण उनगें इसकी स्कॉर्ण करेंगे हैं युनिट में पता जाएक कि कौन क्जाए लिए यह जैसे में इसकी इसको इसकी कॉंटिश्ण में लेंगे मेरे पास में कोई मैगनेटिक फील्ड है और इस मेगनेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ भी है इसके अंदर मैंने प्लेस कर दिया है कोई मैगनेटिक मैट्रियल वालिए यह मैंने मैगनेटिक मैट्रियल प्लेस कर दिया है तो अब इस एक्स्टरनल मैगनेटिक फील्ड बी की वैए से इसके अंदर कितना मैगनेटिक हो जाएगा या कितना मैगनेटिक यह हो गया कितनी properties ने acquire कर ली इस बात का measurement हम देते है magnetizing field intensity that is ability of magnetizing field यह ability किसकी है ability है जो external B हम लोगों ने apply किया हुआ है अब दो यह कोई बच्चा यह कहा सकता है कि B apply किया है तो इसके उपर भी B आ जाना चाहिए ऐसा नहीं है student होता गया है हम लोग generally earth पे रह रह रहे है तो यह तो मेरे द्वारा apply किया हुआ magnetic field है अब एक magnetic field earth का भी हो सकता है suppose मैं इसको B e कह देता हूँ अब इसके उपर जो effective होगा तो no doubt B और B e का vector sum होगा अब हो सकता है B e यानि earth का magnetism और applied magnetic field जो है वो दोनों अलों अलों डिरेक्शन में हो तो oppose करेंगे same direction में तो क्या करेंगे एक दूसरे को support करेंगे उसके according value change हो सकती है तो इसलिए मैंने एक नया parameter बना दिया कि मैंने apply तो magnetic field भी ही किया लेकिन इसके उपर effective कितना है अभी ये कितना acquire करेगा ये बात की बात है इसके उपर effective कितना है बहुत सिंदल सी बात है मैं इसको ऐसे ले सकता हूँ कि माली classroom है यहाँ पे मैंने environment create किया हुआ है मैं यहाँ से बोल रहा हूँ प्रियेक्टर चल रहा है notes पीछे चल रहा है ठीक है ना आप सब लोग यहाँ पे बैठे हुए है तो मैंने यहाँ से जो deliver किया जो environment मैंने बना रखा है वो तो B है लेकिन अब आपके उपर effective कितना है आपने कितना acquire किया भी इससे concern नहीं है आपके उपर effective कितना है आपके उपर effective हो सकता है जितना मैं दे रहा हूँ उससे ज़्यादा हो जाए कैसे ज़्यादा हो जाए कि मैंने यहाँ जो भी अपना लगा रखा है system वो तो ठीक है आपने अपनी book भी open कर रखी है या आपके पास मैं कोई और अच्छी help बुक हो सकती है aerodob है या whatever so SC वर्मा है आपके उपर applicable है हो सकता है वो ज्यादा हो हो सकता है बराबर हो हो सकता है उससे कम हो तो that is H magnetizing field intensity इसको आगे हम लोग कहें तो H से denote करते हैं अपने आप में क्या है vector quantity है और magnetizing may be defined as the number of ampere ton अब देखो जो B था उसी के terms में H को हमें define करना होगा कहीं न नहीं तो ये हमारे पास क्या था B था हमारे पास में mu naught and I अब इसका कोई एक part क्या कर रहा है इसके उपर effective है तो I में राइड है H equals to and I मैंने यहां से क्या कर दिया mu naught को हडा दिया it may be greater than और less than तो ये मेरे पास हो गया B naught की value और ये हो गया मेरे पास mu naught H या H equals to मेरे पास आ गया कितना B naught over mu naught यानि जो medium है उसका जो effect था उसको मैंने एक तरीके से हटा गया it may be greater or less ठीक है न generally greater मिलता है आप लोगों को क्या था mu naught over 4 pi equals to 10 to power minus 7 तो अगर आप यहां पे 10 to power minus 7 करेंगे तो obviously H की value जादा हो जाएगी किस से B से तो जो मैंने एक positive बहला case अभी आपको समझाया था कि जितना मैं apply कर रहा हूं उससे ज़्यादा आपकी उपर effective है because of सिंबल से बात है आपके पास में और अच्छी बुक रखी हुई है आपके बास को अच्छा दोस्त प्यटा हुआ हुआ है तो जो environment में create कर रहा हूं उससे भी अच्छा environment आपको मिल पा रहा है that's the case तो mechanism के case में भी जब हम अर्थ के ऊपर हैं तो जनरल ही ऐसा ही होता है हम जितना apply करते हैं उससे ज्यादा effective होता है और कैसे effective होता है that is B not over mu not से effective होता है आगे बादा चाहें के टे रिश्ट्रेंट्स आगे नेक्स कोंसेक्ट वारा चाहें इसको ब्रेक अपर बेवर्ट नो बिलती है अब यह जितना भी हमें है रखता है तो बहुत ही ज़्यादा इंबादा आप एक इही चीज़ पी चाहरी आपको याद है इसके बाद में इसके बाद में लोगों ने अभी डिसकस किया और फिर दे और लोगों को अच्वेसे समझने आ जाएगा चलिए मानि यह मैंने यहां पे एपलाई किया था कितना भी यह एक इस्पेसिमेंट पड़ा हुआ था इसके उपर एक इस्पेसिमेंट के लिए मैं दूसरा कलर चूज कर लेता हूँ अब इसने यूनिट वॉल्यूम के ऊपर एक्वायर कितना कर लिया क्या बच्वो यूनिट वॉल्यूम के ऊपर उसने एक्वायर कितना किया है यह बात समझनी है यहां से मैंने इसका unit volume लिया और इस unit volume के उपर कितना उसने acquire कर लिया इस चीज को मैं कहता हूँ intensity of magnetization और I से डिनोट करता हूँ exactly I को mathematically मैं जानना चाहूँगा तो I equals to capital M over me M क्या है यहाँ में M है magnetic dipole moment जो हम पीछे से पढ़के आए है M is your magnetic dipole moment देखो बच्चों magnetic dipole moment पो आप लोग N, I, A के terms में भी लिख सकते हो एक दूसरा भी हम लोगोंने बढ़ा था B के terms में तो उस तरह से भी लिख सकते हो तो यह I यहाँ पे current है और यह वाला I आपका intensity of magnetization है तो दोनों में ध्यान रखेंगे चलिए मैं इसको small I बना देता हूँ तो थोड़ा आसान रहेगा आपको तो exactly intensity of magnetization is a magnetic dipole moment acquired by unit volume यह नीचे यहाँ पे क्या है volume है अब मैंने इस चीज़ को यहाँ प्लेस के अड़े है इस तो I equals to M by V M को मैंने यहाँ पे N I A लिख दिया अब यह I M सिर्फ इसलिए लिखा है कि यह current है यहाँ पे I से I cancel out हो गया और यह मेरे पास N into I आ गया No doubt that is intensity of magnetization and that is the current flowing through यह बात आपको समझ गी है यहाँ पे दूसरे दरफ मैं इसको BM के terms पर लिए सकता हूँ B M equals to B का मतलब magnetic field और M magnetization का concept that is Mu naught N I आप तो solenoid वाला case याद होगा वही चीज़ है यह Mu naught N I को ही हम लोगो ने थुला सा modify किया I M लिखा है magnetism के लिए देखो बच्छो यहाँ यह M M जो हम लोग बार-बार यूज कर रहा है इसके पीछे reason क्या है reason यह है कि electrostatics और magnetostatics दौनों बिल्कुल analogous branches हैं हम यह magnetostatics पढ़ रहा है यानि हमारे magnets जो है वो rest में है इसको हम लोग compare करना चाह रहे है किस से electrostatics के साथ में जहां पर कि हमारा charge rest में था तो बार-बार हम लोग यह prefix जो लगा देते हैं M M that is only for magnetism तो यह बात उन लोगों को ध्यान रखनी है बागी जर्णल notation mu not ni है तो आप लोग उसके terms में ला सकते हैं अब volume की बात करें यह case कहां से आगया यह आगया हमारा bar magnet का case बालिए मेरे पास मैं यह कोई एक bar magnet है अब इस bar magnet का जो cross-sectional area है वो a है और length इसका कितना है 2l है तो dear strength इसका volume जो है वो हो गया a into 2l अब मैं इस चीज़ को यहां से डाल सकता हूँ क्या magnetic dipole moment that is capital M magnetic dipole moment equals to qm into 2l where qm क्या है qm है small m तो आप यहां से m into 2l भी इसको लिख सकते हैं again don't be confused qm यह कहीं न गहीं electrostatic charge से magnetic magnetic moment sorry magnetic pole strength के साथ मैं compare किया है तो यहां पर confuse नहीं होना फिर समझ लीजिए यह qm और m दौनव एक ही चीज़ है यह small m ad restaurants और यह small qm है तो दौनव एक ही चीज़ है जहातर books में सिर्फ small लिखा होता है हमने आप जानबूस के qm qm बारवार यूज किया है तो रहा confusing आपको लग सकता है लेकिन सही rotation qm बारा ही है यह सही rotation आप लोगों को यहीं लेना है तो यहां से intensity आप निकाल सकते हैं यहां से नीचे आपने volume डाल दिया बार मेंट का यहां से नीचे आपने volume डाल दिया बार मेंट का a into 12 तो यह आपके पास में क्या आगया qm over a आगया आप अगर चाहें तो इस चीज़ को m by a b लिख सकते हैं where m is the magnetic pole strength of bar magnet and a is a cross-sectional area of bar magnet तो इस तरह से आप लोग intensity of magnetization को bar magnet के terms में ले सकते हैं वाल यह आपके पास में hazard shape का कोई specimen नहीं था आपने suppose इसको bar की form में specimen को ले लिया तो अब यह और आसान हो जाता है यहां पे area A ले लिया length 2L आपने ले ली और इसमें जो acquire हुआ magnetism वो mm दोनों poles होगे तो आप इसको इसको इसके terms में लिख सकते हैं there is a concept dear restaurants I hope so आपको अब यह बास समय में आगे होगी तो don't be confused regarding to small M, capital M and whatever so qm आपको यह सब बाता है लिकुल clear होई जीए और notations में मत जाईएगा हालां कि यह जो हमने अपने notes में notation दिये है that is notation through SIU system यही सबसे ज्यादा है अप्रोप्रियेट है लेकिन यह हो सकता है कि कुछ books में आसान बनाने के लिए यहां पे q को हटा करके इसी चीज़ को यहां हम लोगोने आगे फर्दर कहा रखा है इस चीज़ को मैं तोड़ा सा ब्रिक्ट करना जाओंगा जैसा अभी मैंने पहले आपको डिसकस किया ला कि स्पेसिमें जब हम लोग रखते हैं किसी इसके अंदर तो उसके ऊपर अर्थ का मैगनेटिक फील्ड अब हमारा अपनाइट मैगनेटिक फील्ड दोनों काम करते हैं यह मैंने यहां पर क्या ले लिया मैएटिक फील्ड लेलिया इसके अंदर इसके अज़ी ऑन्र। वह भी एफेक्टिव है तो टोटल हो गया है अब इस एच की विए से यूनिट वॉल्यूम ने जो एक्वाइर किया हो गया आई अब इन तीनों चीजों को रिजेंबल करके मैंने यहां पर लिखा बच्चो बी इकोईस टू बी नॉट प्लस बी एम इसको मैंने इन टरम्स आ अब मैं इसको आगे भी रिजॉल्व कर सकता हूं आगे भी ले आ सकता हूं बड़ा साइक रिलेशन आ जाता है उससे पहले इस पहले इस दिफाइन को और पढ़ा लो थोड़ा सा और क्लियर हो जाता बार-बार बार इंदी चीज कह रहा हूं कि एक मैंने एपलाई किया है जुक्तव की आफ इपलाई गया उससे जारा इफेक्टिव कैसे हो गया इसके पीछे रेजम जो मेरे किअ परड़ेज हैं और हम कह सकते हैं या और पिर दोपारा असुआ इन दा तोटल लो मैंगेटिक फील्ड और मैंगेटिक इंडशन वी इनसाइड मैजिक मैंट्रील इ इनसे हां पर इन दौनाउं परस्ब्स और कhou लेना है किस-किस और के आदर जो हैं अपनी और ह होसकता है तो उसके हिपार WAT counter तो सिथे को स्किर्ण हो सकती है तो दौनों का सम वह होता है है इसके हमने भी इकोई सु भी नॉट प्रस भी एम कहा है वी नॉट वो है जो हमने एप्लाई किया है वी एम वो है जो इसके अंदर इंद्धू हो गया है इस तरह है अब इस चीज़ को हम लोग आगे थोड़ा सा और एलोगरेट कर सकते हैं यूनिट्स की बात करें दो दोन यह इसी भी मीडियम की अपनी एक एविलिटी है कि वो मैगनेटिक फील को किस एक्स्टेंड तक अपने अंदर से पर्मिट बोने देता है बहुत दिनों से हम लोग पढ़ते चले आ रहे हैं अगर मैं इसे वैक्यूम के लिए कंसीरर करता हूं तो म्यू नॉट लिखता हू कोई मीडियम है तो इसको लिए मैं म्यू एम लिख देता हूं यहां से रिलेटिव परिमेबिलिटी भी हम लोग पढ़ाएंगे यह आगे वाला टॉपिंग हमारा आएगा यह आगे म्यू आ तो यह होता क्या है मैगनेटिक परिमेबिलिटी इक्वस तो एप्लाइड ओवर अप्लाइड ओवर इफेक्टिव यह एप्लाइड मेगनेटिक फील्ड है जो मैंने अप्लाई किया है डिवाइड कर दिया मैंने इसको किस से एच से जो इफेक्टिव है यूनिट्स की बात करें तो बी के लिए टैसला और एच के लिए एमप्यर पर मीटर इस तरह से मेरी यूनिट्स और आजाती है काउंट्टिव एक्जाम के लिए विसे सुरूप से द्यान रखें सीवेस्टी में बढ़ गई है तो यहां से यूनिट्स हो सकता है अब 11 में बज़े बज़े में बढ़ी नहीं थी नहीं थी पीन मतर का टॉपिंग है छोड़ दिया इसकोल वाल के अलावा उस सबस्क्राइब को अगर मैं इन तो यहां में यहां में लिखा था तो आप इसको मू भी लिख सकते हैं इसके साथ सब्सक्राइब के साथ में तो वैसा ही कॉंसेट आप लोगों को यहां पर मिलता है अब इसकी वैल्यू की बात करें वेक्यूं के लिए यह वन होती है एयर के लिए वन पॉइंट इतने साथ जीरो के बाद फोर और मूर में एक्सीड अप्टू थाउजेंट अगर इसकी व बात हम लोग एक और नया पर पढ़ने वाले हैं यह समझने के लिए सब्सक्राइब को ऐसे समझ सकते हैं यह रेशियो ऑफ आउट्पूट और इंपूट अब देखें आउट्पूट क्या था इंपूट क्या था यह बात तूरी से हमें समझनी होगी फिर दुबारा से वह इडायरम मनाता हूँ यह आपने मैलनेटिक फील्ड बाहर से एपलाई किया यहाँ पे आपने कोई स्पेसी मैन रखा स्पेसी मैन के ऊपर एफेक्टिव एच हुआ और एफेक्टिव तो एच हुआ लेकिन इसने एक्वायर किया कितना बच्चो आई इसके ऊपर यूनिट वॉल्यूम के ऊपर तो नडाउट एच इफेक्टिव था आई इसने क्वायर किया तो आई समझने के लिए आउटपुट हो गया लिए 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 यहाँ पर आउटपुट हो गया और एच यहाँ पर इल्पुट हो गया तो सिंप्ली चाई एम यह वाला में क्या आई ओवर एच देज आउटपुट ओवर इंपुट तो यहीं हमने आगे एक्स्प्लेइन भी क्या है मैगनेटाइजिशन आई एंड दा मैगनेटाइजिंग फील्ड एच इन दौनों का रेशियो है क्या चाहिए हम सब्सक्राइटी आई उपसो आपको क्लेर मैंने रखता है स्पेसिमें जिसके उपर एफेक्टिव हुआ एच और आई इसने यूनिट वॉल्यूम के उपर क्या कर लिया एक्क्वाइर कर लिया तो आउटपुट है आई इंपुट है एच इस तरह से आउटपुट ओवर इंपुट दैट इस चाहिएम मैगनेटिक सस सब्सक्राइब कर सकता है अब एक लाश्ट टॉपिक आज की क्लास था बड़ा ही इंपॉर्ट है इस बहुत चोटा सा है यह बाद में लोगों को समझना है कई बाट तू मार्स में लोगों से डिसकस हो जाता है रिलेशन बिट्नी मैगनेटिक परमेविलिटी एंड मैगने परमेविलिटी और इन दौनों के बीच का रिलेशन है लोगों को यहां पर डैबलब पढ़के देना है अब देखें दो मिट पहले अब लोग पढ़के आए हैं बी इस इक्वास टू मू नॉट एक्स प्लस आई लेकिन बी जो है वह मू इंटू एक्ट के बराबर होता है यह वैल्यू मैंने यहाँ पर प्लेस कर दी मू एच इक्वास टू मू नॉट एच प्लस आई यहां से मैंने वैरेवल सेपरेशन की क्या मू नॉट को अंदर ले गया और यहां मैं कह सकता हूँ एच को बाहा लिया आया कॉमन लेकर के तो एक स्टेप आउल लेकर देता हू इस मू एच इक्वास टू मू नॉट एच और यह हो गया वन प्लस आई ओवर एच अब यहां से कॉमन एच लेने का मेरा परपस क्या था परपस सिंपल सा दीया था कि मुझे चाहिए ससेप्टिविटी और ससेप्टिविटी होती है आई ओवर एच तो मैंने इसको एच को बाहर कौमन ले लिए हैसे से ह cancels out हो गया जैसे हcels a cancels out हुगा तो यह मिरको मिल हो मिल गया मेख सन्य एक्वर एच अब जड़ा इस म्यू नॉट को इधर ले आओ दैस्ट shines तो यह हो गया म्यू ओवर म्यू नॉट that is termed as म्यू आर रिलेटिव परिमियेबिलिटी इकोल स्टू वन प्लस आई ओवर एच को मैं लिख सकता हूं चाहिए हैं तो यहां से यहां से या फिर वन माक्स में इस रिलेशन को लिखर के पूछ लेता है अगें ध्यान रखिए यह जितने भी terms हैं इन सबकी जरूरत हम लोगों को पढ़ने वाली है जब हम classification करेंगे materials का on the basis of magnetism वो करेंगे हम लोग coming class में हमारे पास basically तीन तरीके के इस रिश्टांसिस होते हैं एक होता है जो magnetism को बहुत अच्छे से क्या करता है एक ऐसा होता है जो रिपैल करता है magnetism को acquire होने ही देता आपने ऊपर एक होता है बहुत minute extent में acquire करता है तो paramagnetic, dimagnetic, ferromagnetic तीन तरीकी के सविस्टेंसिस हम रने वाले हैं next class में अब उनकी characteristics को लिखने के लिए बताने के लिए उनको differentiate करने के लिए यह जो आज की terminology हम लोगों ने पढ़ी है sensitivity क्या होती है, permeability क्या होती है, intensity of magnetic field क्या है, magnetic field क्या है, यह बात हम लोगों को यहां से सीखनी है, इसके बाद हम लोगों मेंगरी properties की बात कर पाएंगे, तो I hope so अपने हो बच्चों यहां से बंते तो सारे आपके one-one ask के question ही है, लेकिन अब बंते है, questions की number बहुत होती है, त और सारी चीज़ों को आप करेंगे, अगे ध्यान रहें, each and every class must be taken by you in continuity, कोई भी डाउट है, पहली बाद तो जब मैं क्लास record कर रहा होता हूं, deliver कर रहा होता हूं, तो कोशिश करता हूं कि from bottom to top, कोई डाउट आपका बच्चे ही ना, 27 years का जो experience है, उसको पूरा यहां डाल कि कोशिश करता हूं, जिससे किसी बच्चे का कोई डाउट आए ही ना, फिर भी, if you have any doubt, you are totally free, आप कभी भी phone कर सकते हैं, कभी भी whatsapp कर सकते हैं, phone करके आप individual time ले करके मेरे पास आ करके बैठ करके प्रे doubts क्लियर करके जा सकते हैं, अब अगर आप पढ़ेंगे नहीं, class ही लेंगे, तो doubt कहां से आएंगे, फिर कहेंगे, हमें समझ में नहीं आया, तो भाया, यह मेरे पास solution नहीं है, solution सारे के सारे हैं, अगर आप कुछ करते हैं, at all first you have to took my class, properly thoroughly इसको लीजिए, साथ-साथ अपने notes बनाईए, आपके पास में option है, कहीं भी इसको pause कर लीजिए, pause कर के अपने notes proper लिख लीजिए, यह notes भी printed format में, आपके पास 7 level है, जिनके पास नहीं है, वो इस shoot से आकर के ले लेंगे, तो printed format मिल जाएगा, लेकिन बहतर यहीं होगा, कि आप अपने app के अंदर से, जहां study material है, उसमें यह सारे notes पहले से ही पड़े होगा है, वहां से इसको सा लीजिए, अपने notes अपनी language में और brief करके लिख लीजिएगा, getting the concept or not, जब numericals करते हैं, अभी आप लोगों को MCQ section जो हम लोग test में देते हैं, वो MCQ section भी app के अंदर available होने वाला है, एक दो दिन में हो जाएगा, तो सारी की सारी, मन लीजिए, मैं एक unit की एक chapter की बात करता हू suppose उसमें मैंने 1500 MCQ दिये हैं, तो that is for your work, आप उ 1500 MCQs को मैंने run कर लीजिए, पढ़ लीजिए, उनके solutions कर लीजिए, इसके बाद आप पर test होता है, तो I hope so आप और अच्छा acquire कर सकते हैं, दूसरा printed format भी आप लोगों को मिल सकता है, आप app के अंदर से print कर सकते हैं, मैं तो यह notes और अपने इनी notes के ऊपर सब notes बना सकते हैं, तो बच्चो सारी चीज़ों को continuity में करना है, उसी के basis पर आगे बढ़ना है, और I hope so अगली class में हम लोगों की यह chapter complete होयाईगी, सारा theoretical बचा है, निर्मेकर नाम की चीज़ तो कुछ है ही नहीं, आज की class में भी बात कर रहे है तो सिर्फ यह एक छोटा सा derivation है, दो लाइन का derivation है, इसमें कुछ है भी नहीं, तो मैं समस्ता हूं कि तो बहुत यह चीज़ बटा है, बहुत यह चाप्टा है, एंचे लॉट, you have to do all the things, best of luck.